हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। भैया ये टीवी इंडस्ट्री है, कब कौन सा झटका दे देगी पता नहीं, क्योंकि बॉलीवुड में भी आजकल झटके बड़े लग रहे हैं, तो फिर छोटे पर्दे के पीछे कैसे रह सकते हैं भाई, वो भी तो झटका देने के लिए तैयार रहते हैं। तो ऐसे में हम देखते हैं कि काफ़ी शो की टीआरपी अगर जैसे ही कम आती है तुरंत उस पर क्यों आ जाता है अंडर स्कैनर? भाई कुछ तो मौका देना चाहिए ना, या फिर जहाँ उम्मीद नहीं होती वहाँ पे टीआरपी निकल कर आ जाती है। और जब टीआरपी इतनी निकल कर आती है तो दिमाग ख़राब हो जाता है यार, बीआरसी पागल हो गया है या फिर टीवी शो की रेटिंग कहाँ से कहाँ पहुँचा दी है इन्होंने। तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा जो है सर्चिंग में छाए हुए हैं तीन शो, वो हैं आपके प्यारे NAGIN, yeh rishta kya kehlata hai और tere ishq mein gayal. भाई जो है लास्ट वीक की सिचुएशन आपको पता ही है, क्योंकि केबल जो है काम नहीं कर पा रहे थे, कई घरों में जो है या कई लाख घरों में जो है टीवी शो नहीं देखे गए, या कह सकते हैं एक हफ्ते से ज़्यादा हड़ताल रही और उसका असर जो है कहीं ना कहीं स्टार प्लस पर पड़ गया। और स्टार प्लस ने फिर अपने सितारों से कहा कि जो है प्रमोशन कीजिए कि भाई जो है चैनल अवेलेबल हो गए हैं और watch on all show in Star Plus. तो ऐसे में अगर आपने देखा होगा आपके फेवरेट सितारे जो है कहीं ना कहीं इस चीज़ को काफ़ी प्रमोट कर रहे थे। भाई इस चीज़ का फ़ायदा तो हो गया है आपके दंगल को और कलर को, लेकिन बात आती है कि टॉप फाइव में कौन से शो ने एंट्री मारी है। NAGIN ने मारी है या आपके प्यारे जो हैं tere ishq mein gayal ने मारी है, या फिर आपके प्यारे yeh rishta kya kehlata टॉप फाइव में ही बना हुआ है। तो ऐसे में गूगल पे तीनों की टीआरपी अगर बताई जाए तो ये रिश्ता टॉप फाइव में बना हुआ है और NAGIN ने टॉप फाइव में एंट्री मारी है और टॉप फाइव में आते आते बच गया है इश्क में घायल। तो ऐसे में इनकी टीआरपी जो है जो इस वीक बढ़कर आएगी कलर की, तो क्या नेक्स्ट वीक भी कलर की टीआरपी बढ़कर आएगी? क्योंकि भाई कहीं ना कहीं स्टार प्लस पे रश नहीं पहुंच रहा था, तो इसीलिए स्टार प्लस वालों ने जो है प्रमोशन करवाया है। या फिर आपको लग रहा है कि भाई बीआरसी ने वही टीआरपी उठाकर दे दी है, कोई चेकिंग वेकिंग नहीं हुई है। क्या लगता है आपको कि कौन सा शो इस हफ्ते टॉप फाइव में एंट्री करेगा? आपका tere ishq mein gayal या फिर NAGIN? जैसे मैंने बताया गूगल जो है आपका ये रिश्ता को बता रहा है टॉप फाइव में बना हुआ है। बात आती है NAGIN की, टॉप फाइव में बन चुका है, और बात आती है tere ishq mein gayal की, तो वो टॉप फाइव में आते आते बच गया है। तो आपको क्या लगता है बच गया है या आ ही चुका है? कमेंट करके जल्दी बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।